आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Maha Adhyayan में। वीडियो को लाइक करें और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजिए। आज हम करने जा रहे हैं हमारी एट्थ स्टैंडर्ड के लिए मैथमेटिक्स की वर्कशीट नंबर 27, डेट है आज 29 DECEMBER। हम घन संख्याओं का घनमूल करने जा रहे हैं। हमने अब तक जो कुछ भी सीखा उसी के बेस पर हम आगे बढ़ेंगे। तो यहाँ पर बहुत अलग-अलग तरीके से वर्कशीट में बहुत कुछ समझाया गया है, आप तसल्ली से बैठकर पढ़ें। मैं आपको अपने तरीके से इसे आसान तरीके से समझाने की कोशिश करती हूँ। घन संख्याओं का घनमूल, आपको याद है हमने वर्गमूल निकालना भी सीखा था, याद ही होगा आपको कि चार दिया है तो इसका वर्गमूल क्या होगा। तो इसके जो टुकड़े होते हैं दो गुणा दो, जिसे हम लिखते हैं दो स्क्वायर, तो ये जो है ये घन, ये वर्गमूल होता था। बिल्कुल इसी तरीके से अगर हमारे पास आठ दिया गया हो तो इसके टुकड़े क्या बनेंगे, इसके टुकड़े बनेंगे दो गुणा दो गुणा दो, यानी कि दो की घात तीन। इसका मतलब दो जो है वो आठ का घनमूल है, तीन का मतलब है घन। अब आप समझ गए होंगे कि घन क्या है और घनमूल क्या है। मैं इंक को कर देती हूँ इरेज, और अब आप यहाँ पर जो एग्जाम्पल दिया गया है उसे देखिए। यहाँ पर दिया गया है चार की तीन, चार की तीन का मतलब है चार गुणा चार गुणा चार, यानी कि चार चौक सोलह, सोलह चौके चौंसठ। तो कुल मिलाकर जो इसमें चार है, ये चार, ये चार घन मूल है किसका, चौंसठ का। तो इसको चौंसठ को कैसे दिखाएंगे हम, चौंसठ और ये चार की तीन है, ये बराबर कब हो जाएंगे, ये देखिए, ये चौंसठ के बाहर अगर तीन लिखा है तो इसका मतलब है कि आप चौंसठ का घनमूल निकालिए। और जब हम इसका घनमूल निकालेंगे तो पहले ये चौंसठ के टुकड़े बने चार तीन बार, और जब चार तीन बार आ गया तो ये तीन इस तीन से ख़त्म हो जाएगा, मतलब इस चौंसठ की जगह पर आ गया हमारा चार। कुल मिलाकर आपसे इतनी भी बातें अगर आप नहीं समझना चाहते हैं तो ना समझें, सिर्फ इतना समझकर चलिए कि अगर हमें चौंसठ का घनमूल निकालने के लिए कहा जाए तो हम इसके गुणनखंड करेंगे और गुणनखंड करके हम इसके छोटे से छोटे टुकड़े बना लेंगे। और जब आप इसके छोटे से छोटे टुकड़े बनाएंगे तो वो ये बनेंगे और हमारे पास चार की तीन आएगा और चार जो है वो हमारा घनमूल होगा। अब बढ़ते हैं आगे की तरफ। आगे की सारी कहानी आप सवालों को करते करते भी सीख जाएंगे। तो यहाँ पर हमें कुछ और एग्जाम्पल भी दिए गए हैं, जैसे हमें कहा है यहाँ पर कि सात सौ उनतीस का घनमूल निकालिए, तो हमें सात सौ उनतीस के अभाज्य गुणनखंड कर लेने हैं, जो हमने पिछली वर्कशीट में भी सीखे थे और मैंने अभी अभी भी आपको करके दिखाए। तो इसके अभाज्य गुणनखंड आएंगे ये, तो थ्री कितनी बार है, तीन एक जोड़ा और तीन का एक जोड़ा ये, तो कितने जोड़े बने, तीन गुणा तीन, दो जोड़े बने, दोनों को गुणा करा किया तो आया नौ और ये हो गया उत्तर।
तो सात सौ उनतीस का घनमूल क्या है? तो वो है नौ। जितने जोड़े बने उनको हमने गुणा कर लिया आपस में। वैसे ही 125 दिया गया है और कहा है इसका घनमूल निकालिए, तो ये घटा भी दिया हुआ है साथ में। तो 125 के जब आप टुकड़े करेंगे, घटा 125 के जब आप घनमूल निकालेंगे तो सभी के साथ घटा का निशान है। और कितने बार पाँच आया तो आप कहेंगे तीन बार आया, यानी कि कितने जोड़े बने, एक जोड़ा बना, किसका, पाँच का, तो एक पाँच जो है वो इसका उत्तर हो गया, यानी कि घटा पाँच उत्तर हो गया। अगर ये दो जोड़े बनते तो हम क्या करते, तो हम पाँच गुणा पाँच करके पच्चीस आंसर बनाते, लेकिन दो जोड़े तो बने ही नहीं, एक ही जोड़ा बना है तो एक बार पाँच लिख दिया। तो अब ये भी बात हो गई खत्म। अब बढ़ते हैं आगे की तरफ। अब हमें यहाँ पर 512 दी गई है संख्या और हमसे कहा है कि घनाकार गिफ्ट है, आयतन बताया है, कहा है बिना भुजा की लंबाई बिना भुजा को माप का माप नहीं ज्ञात करना चाह, मतलब ए इस गिफ्ट के भुजा की लंबाई बिना भुजा का को मापने मापे ज्ञात करना चाहता है, मतलब वो भुजा को मापना नहीं चाहता और उसका उसका आ, उसकी लंबाई निकाल लेना चाहता है। तो कैसे निकलेगी अगर हमें आयतन पता है? तो आयतन जो है सेंटीमीटर क्यू में है, देखा आपने तीन है इसके ऊपर, घन है, इसका मतलब इसका घन निकाल लेंगे तो हमें वो भुजा पता चल जाएगी। और वैसे भी घन का जो फॉर्मूला होता है वो हम जानते ही हैं, भुजा गुणा भुजा गुणा भुजा। तो कुल मिलाकर ये है। तो अब हम इसका अगर घनमूल निकाल लें तो उत्तर निकल आएगा। सारी बातों का सार ये है कि हमें इसका घनमूल निकालना है। घनमूल निकालने का तरीका मैं आपको बता चुकी हूँ, अभाज्य गुणनखंड करके तीन तीन के जोड़े बनाने हैं। तो ये तीन के जोड़ा एक, ये दूसरा जोड़ा और ये तीन तीसरा जोड़ा, तो दो के तीन जोड़े बने। इन्हें आपस में गुणा कर लीजिए, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, तो उत्तर आ गया आठ। मैं समझती हूँ कि अब आप समझ गए होंगे हमें करना क्या है। अब हमें यहाँ पे घनमूल संख्याएँ संख्याएँ दी हैं, इनका घनमूल निकालना है, तो फटाफट से इनका घनमूल निकाल लेते हैं। तो मैं आपके पास आज आपके लिए अलग से वर्कशीट को सॉल्व करके आंसर मैंने सेट नहीं किए हैं, मैं यहाँ एक एक सवाल सॉल्व करूँगी, उसके बाद उसे इरेज कर दूँगी और आपको वो सवाल उतारने हैं। तो ये है तीन सौ चौंतीस, इसको हमें भाग करना है। तो हमें सबको जब हम इसे भाग करेंगे तो सबसे छोटी वो संख्या जिससे ये भाग हो सकती है वो सात ही है, सात एकम सात। तो अब हमें इसे सॉल्व करना है, तो ये आ गया ये, तो उत्तर कितना आया, उत्तर आया सात। तो ये पहला सवाल हमने सॉल्व कर लिया है। अब मैं आपको ले चलती हूँ दूसरे सवाल की तरफ। इंक को इरेज करने के बाद मैंने इसे किया इरेज।
अब मैं आपके सामने दूसरा सवाल लेकर आ रही हूँ, जिसमें है ये संख्या हमारे पास तीन तीन सात पाँच। अब आप इसे सॉल्व करेंगे तो सबसे पहले ये सॉल्व होगी हमारे पास तीन से भाग होगी। तो हमने इसे भाग किया, ये आया, फिर तीन से भाग किया, फिर आया हमारे पास तीन सौ पिचहत्तर, फिर तीन से भाग कर लेंगे, इस बार हमारे पास आएगा एक सौ पच्चीस और फिर तीन से नहीं, इस बार तीन से भाग नहीं होगा, ये इस बार भाग होगा पाँच से, क्योंकि एक सौ पच्चीस तो तीन से भाग हो ही नहीं सकता। पाँच से भाग किया पच्चीस, फिर पाँच से भाग किया तो ये आ गया पाँच पाँच पच्चीस। तो कुल मिलाकर हमारे पास जोड़े आ गए हैं। जोड़े क्या आए हैं? जोड़े आए हैं हमारे पास तीन तीन सात पाँच के तीन गुणा, हमारे पास जो जोड़े आए हैं वो आए हैं तीन गुणा में, ये सारे जोड़े एक बार हम लिख लेते हैं पहले, तीन गुणा में तीन गुणा में पाँच गुणा में पाँच गुणा में पाँच। तो हमारे पास जो एक तीन का जोड़ा बना, एक बना पाँच का जोड़ा, तो तीन गुणा में पाँच, तीन पंजे पंद्रह, तो आंसर कितना आया पंद्रह। तो दोनों जोड़े में से दोनों को बाहर निकाल लिया, आपस में गुणा में है तो गुणा कर दिया, पंद्रह आ गया इसका आंसर। अब मैं इसे कर देती हूँ इरेज। अब हम चलते हैं अगले सवाल की तरफ, और अगले सवाल में हमें हमारे पास संख्या है ये। इस संख्या को जब हम भाग करना शुरू करेंगे तो सवाल थोड़ा हमारा लंबा हो जाएगा, क्योंकि ये संख्या हमारी दो से भाग होना शुरू होगी, पीछे चार है क्योंकि। तो दो से भाग किया हमने तो हमारे पास आया ये, फिर दो दो है पीछे तो ये फिर से भाग हो सकता है, तो इस बार हमारे पास आया ये, फिर दो से भाग किया तो हमारे पास आएगा ये, फिर दो से भाग करेंगे, इस बार हमारे पास आएगा ये, और जब इसे दो से भाग करेंगे तो हमारे पास जो संख्या आएगी वो आएगी दो चौक आठ और ये ये संख्या आ जाएगी। फिर भाग करेंगे तो आएगा 216, फिर भाग कर दिया हमने, फिर हमारे पास संख्या 108, और इसी तरीके से जब हम इसे आगे भाग करेंगे तो चौवन, चौवन भी दो से भाग हो जाएगा सत्ताईस, सत्ताईस के जब टुकड़े करेंगे तो ये तीन निम सत्ताईस और नौ को जब हम भाग करेंगे तो ये तीन तिया नौ आएगा, तीन एकम तीन। अब हमें कुल मिला के ये सारी संख्याएं हमारे पास आ गई हैं, तो अब हम इन्हें लिख लेते हैं जल्दी से। तो इसे जब हम लिखेंगे यहाँ पर तो जल्दी से इसे लिख लेते हैं। ये हमने ये बनाया और इसके अंदर हमारे जो टुकड़े आए, ये एक पेयर, ये दो का दूसरा पेयर, ये दो का तीसरा पेयर और ये तीन का एक पेयर, यानी कि दो के तो हैं हमारे पास तीन पेयर, तीन जोड़े, तो हमने दो के तीन जोड़े लिखने ही हैं।
और वो मेरे पास जगह कम है इसलिए मैंने नीचे लिखा है, लेकिन आप सीधा एक लाइन में लिखिएगा। और इनके जोड़े बनाने के बाद हम इन्हें बाहर निकालेंगे, एक जोड़ा, दूसरा जोड़ा, तीसरा जोड़ा और ये चौथा जोड़ा। तो मैंने फटाफट से इसका उत्तर लिख दिया आगे आपके लिए ये दो गुणा में दो गुणा में दो गुणा में तीन, और जब मैं इसे गुणा करूंगी दो दूनी चार दूनी आठ तिया चौबीस, तो इसका आंसर आ गया चौबीस। तो मेरी तरफ से इसका आंसर चौबीस आ गया है। आप फटाफट से इसे कर लें, मैं कर रही हूँ इरेज, और इरेज करने के बाद अब मैं आपके पास, अब हम चलते हैं चौथे सवाल की तरफ। तो चौथे सवाल को जब हम करेंगे तो मैं आपको यहाँ पर एक चीज़ दिखाती हूँ जो मैंने अभी अभी सवाल करते हुए नोटिस की है, आप भी इस पर ध्यान दें कि इस सवाल को जब हम देख रहे हैं तो ये है सत्रह सौ अट्ठाईस और ये सत्रह सौ अट्ठाईस हमारे पास इसमें भी था। तो अब आप क्या करें, सत्रह सौ अट्ठाईस लिखकर और ऊपर वाले हिस्से को इरेज कर लें, और ये सवाल उतार लिया होगा आपने, इसको हमने किया इरेज, और इरेज करने के बाद यहाँ से इसे सॉल्व कर लें, और जब आप इसे यहाँ से सॉल्व करना शुरू करेंगे तो ये बाकी का हिस्सा हमारे पास आ जाएगा, और इसे हम चेंज कर लेते हैं। इसे चेंज करके हम लिखेंगे तो इस बार हमारा उत्तर आएगा बारह। बारह उत्तर कैसे आएगा ये मैं आपको दिखा देती हूँ अभी जल्दी से। संख्या है हमारे पास सत्रह सौ अट्ठाईस, दो गुणा में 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 तीन गुणा में तीन गुणा में तीन, तो दो का एक पेयर, दो का दूसरा पेयर, ये दो एक यहाँ पर रह गया और ये एक पेयर, तो कितना आया, दो दूनी चार तिया बारह, बारह आ गया। तो ये सवाल भी हो गया सॉल्व। अब हम एक काम करते हैं, जल्दी से पांचवा सवाल कर लेते हैं। तो जब आप पांचवें सवाल को सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर हमारे पास संख्या है ये, इसे भाग करेंगे तो पीछे सात है, दो से तो भाग होगी नहीं, तो ये भाग किससे होगी, ये भाग होगी तीन से, तीन से भाग नहीं होगी। ये संख्या इरेज करके पहले इसे सही करते हैं। ये संख्या जो है इक्कीस सतानवे तेरह से भाग होगी, ग्यारह से भी नहीं होगी, तेरह से होगी। दो तीन पाँच सात नौ ग्यारह और फिर अंत में हम तेरह पर पहुंच जाएंगे। जो अभाज्य संख्याएं होती हैं उनसे हम भाग करते हैं और ये तेरह से भाग होगा। जब आप तेरह से भाग करेंगे तो ये आया वन सिक्सटी नाइन और फिर तेरह से भाग करेंगे तो फिर आएगा तेरह। तो कुल मिलाकर कितना आंसर आएगा हमारे पास, हमारे पास आएगा तेरह गुणा में तेरह गुणा में तेरह, और इस तरीके से हमारे पास उत्तर आ गया तेरह। इक्कीस सौ सत्तानवे का वर्गमूल होता है तेरह, और इसे मैंने इरेज ऑल कर दिया है। और अब जो हमारे पास संख्या है वो है ये, और ये संख्या तो देखकर ही पता चल रहा है, हमने ट्रिक भी सीखी थी कि कुछ संख्याएं कुछ संख्याओं से ही भाग होती हैं, तो इस ट्रिक को याद करते ही मुझे आसानी से इसका उत्तर आ गया है याद, और फटाफट से कर दिया है इसे हल। तो इसका उत्तर है ग्यारह गुणा में ग्यारह गुणा में ग्यारह, यानी कि इसका उत्तर हुआ ग्यारह। ग्यारह का ग्यारह जो है वो तेरह सौ इकतीस का घनमूल है। तो पहला सवाल कर लिया हम लोगों ने सॉल्व। इसमें हमें निकालना था घनमूल। अब हमें क्या करना है, इस बार इन्होंने कहा है घनमूल हम आपको बता रहे हैं खुद, संख्या बताओ। ये और भी आसान है। आसान कैसे है तो ये मैं आपको करके दिखाती हूँ। पहली पहला सवाल दिया है चार, घनमूल है, घनमूल है, घन बताओ कि संख्या बताओ कि संख्या कितनी थी। तो चार है तो चार घनमूल कैसे निकालेंगे, चार को तीन बार आपस में गुणा कर देते हैं तो कितना आएगा, जब चार को हम तीन बार आपस में गुणा करेंगे तो चार चौक सोलह और सोलह चौके चौंसठ, सॉल्व हो गया। दूसरा सवाल दस है तो दस को भी तीन बार आपस में गुणा कर देते हैं, संख्या आ जाएगी। तो तीन जीरो हैं, एक दो तीन, आ गया एक हजार। तीसरा सवाल भी इसी तरीके से हो जाएगा, छः है तो छः गुणा छः गुणा छः और कितना आया, छः छिक छत्तीस और छत्तीस छिक्के दो सौ सोलह। ये भी आसान है भाई, संख्याएं भी आसान आसान दी हैं, संख्या भी बिल्कुल मुश्किल नहीं दी है। अब हम इसे कर लेते हैं इरेज ऑल और बढ़ जाते हैं आगे की तरफ। फिर अगली संख्या हमें चौथा सवाल में दिया है तेरह, और ये तो और भी आसान है, तेरह का तो अभी अभी हमने निकाला ही था, कौन सी संख्या का निकला था तेरह, तो आप आसानी से बता सकते हो ये थी संख्या जिसे हमने किया था। तो तेरह गुणा तेरह एक सौ उनसठ गुणा में तेरह इक्कीस सौ सतानवे। पांचवा सवाल अगर हम करें तो उन्नीस दिया है और ये भी हमारे लिए बिल्कुल मुश्किल नहीं है। उन्नीस गुणा में उन्नीस गुणा में उन्नीस, उन्नीस को जब उन्नीस से गुणा करते हैं तो हमारा आता है तीन सौ इकसठ, और तीन सौ इकसठ को जब हम उन्नीस से गुणा करेंगे तो हमारा आएगा ये छः हजार आठ सौ उनसठ। तो अब बढ़ते हैं आगे छठे सवाल की ओर। छठा सवाल भी हमारा आसान है, आठ गुणा में आठ गुणा में आठ कितना आएगा, अठू अठू चौंसठ, चौंसठ को आठ से गुणा करते हैं तो हमारे पास पाँच सौ बारह आ जाता है। तो ये थी हमारी आज की वर्कशीट Maha Adhyayan की तरफ से मेरे प्यारे विद्यार्थियों के लिए। मैं उम्मीद करती हूँ इससे आपको आपकी वर्कशीट भी समझ में आ गई होगी, साथ में आपको सवालों को सॉल्व करने में भी मदद मिली होगी, यानी कि होमवर्क करने में। मेरे प्यारे विद्यार्थियों, अगर आप चाहते हैं Maha Adhyayan आपके लिए इसी तरह सॉल्यूशंस लाता रहे तो ज़रूरी है कि आपके लाइक्स, शेयर्स, कमेंट्स और हमें लगातार सब्सक्राइबर्स मिलते रहें। तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और अपना फीडबैक भी आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। साथ में अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजिए। आपकी वीडियो के ठीक नीचे रेड कलर से लिखा हुआ है सब्सक्राइब, क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते ही उसका कलर जाएगा चेंज और वहाँ लिखा होगा सब्सक्राइब। फिर मिलते हैं ऐसे ही वीडियोस के साथ, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, खुश रहें। नमस्कार और धन्यवाद।